Union Bank Of India भारतीय बैंकिंग सेक्टर का एक और बड़ा नाम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Union Bank Of India की कि Union Bank Of India में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कौन-कौन से ऐसे प्लान्स होंगे जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा खासा जो रिटर्न है वो हासिल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, टॉपिक आपको पता चल चुका है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा वीडियो।
हाँ जी, तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप? मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त गगनदीप, आपके अपने फेवरेट चैनल GdTechy से।
तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं क्या करता हूं, आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट के टेबल के ऊपर ही लेकर चलता हूं। देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट का टेबल आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप देख सकते हैं। इसमें अगर हम बात करें फिक्स्ड डिपॉजिट की, जो मोस्ट पॉपुलर एफडी है जो कि है एक साल की, तो एक साल की फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर आप देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है जी, 6.30%, सीनियर सिटीजन्स पे 6.80% और सुपर सीनियर सिटीजन्स पे 7.05%। पंजाब नेशनल बैंक की तरह Union Bank Of India आपको सुपर सीनियर सिटीजन्स के ऊपर extra rate of interest provide करा रहा है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें अदर बैंक से कंपैरिजन करके, तो एक साल की फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट काफी कम मिल रहा है। लेकिन जैसे हम नीचे आते हैं ना, तो हमें 599 डेज की एक फिक्स्ड डिपॉजिट मिलती है जिसमें हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है जी 7%, सीनियर सिटीजन्स पे 7.5% और सुपर सीनियर सिटीजन्स पे 7.75%। इसके अलावा देखिए अगर हम बात करें 700 डेज के लिए, तो हमें 700 डेज के लिए भी स्पेशल FD Plan जो है मिल रहा है Union Bank Of India में। Rate of interest 7.25%, senior citizens पे 7.75% और सुपर सीनियर सिटीजन्स पे 8.0%। सो इसी तरह से एक और स्पेशल FD Plan भी मिल रहा है हमें, वो है जी 800 डेज के लिए। तो देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं 800 डेज के लिए 7.3%, सीनियर सिटीजन्स पे 7.8% और सुपर सीनियर सिटीजन्स पे 8.05%। बाकी लॉन्ग टर्म के जितने भी फिक्स्ड डिपॉजिट है उनकी जो ब्याज दरें हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर है। सो मैं आपको स्पेशली रिकमेंड करूंगा, अगर आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं Union Bank Of India में, तो आप स्पेशल FD Plan में इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो आज हम बात करेंगे 599 Days Plan के बारे में। तो देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट 7%, 7.5% और सुपर सीनियर सिटीजन पे 7.75%। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपने देख लिए, तो मैं क्या करता हूं, सीधा ही एफडी कैलकुलेटर ओपन करता हूं जी।
तो देखिए एफडी कैलकुलेटर आपकी स्क्रीन के ऊपर है। सबसे पहले एक लाख से शुरू करते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है जी? 7.0%। टाइम पीरियड है जी 599 डेज के लिए। तो देखिए जैसे मैं कैलकुलेट करूंगा आपकी जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो कितनी बन के आ गई, one lakh twelve thousand and sixty two rupees. उसी तरह से अगर हम बात करें 7.50% के हिसाब से, तो देखिए आपकी जो मैच्योरिटी वैल्यू बन के आ गई वो कितनी है, one lakh twelve thousand nine hundred and sixty eight rupees. So super senior citizens के बिहाफ पर 7.75% के हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो देखिए मैच्योरिटी वैल्यू कितनी है जी, one lakh thirteen thousand four hundred twenty four rupees. So उसी तरह से आगे बात करते हैं 2 लाख की। 2 लाख के ऊपर 7.0% के हिसाब से जनरल पे हमें देखिए कितनी मैच्योरिटी वैल्यू मिल जाएगी, two lakh twenty four thousand one hundred and twenty four rupees. So उसी तरह से आगे बात करते हैं 7.50% के हिसाब से, तो देखिए कितनी मैच्योरिटी वैल्यू बन गई जी, two lakh twenty five thousand nine hundred and thirty seven rupees. So आगे बात करते हैं सुपर सीनियर सिटीजन्स के लिए। तो देखिए सुपर सीनियर सिटीजन्स के लिए अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो आपकी जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो कितनी बन के आ गई, two lakh twenty six thousand eight hundred and forty nine rupees. So आगे बात करते हैं जी 5 लाख की, तो मैं 5 लाख फिल करूंगा जी। देखिए जैसे मैंने 5 लाख फिल किए, सबसे पहले 7.0% के हिसाब से, तो देखिए दोस्तों क्या होगा, मैं जैसे ही कैलकुलेट करूंगा हमारी जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो कितनी बन के आ गई, five lakh sixty thousand three hundred and ten rupees, यानी कि आपको साठ हजार तीन सौ दस रुपए ब्याज के रूप में मिल जाएंगे। सो उसी तरह से अगर हम बात करें सीनियर सिटीजन्स के लिए 7.50% के हिसाब से, तो देखिए क्या होगा जी, आपकी जो मैच्योरिटी वैल्यू वो कितनी बन के आ गई, five lakh sixty four thousand eight hundred and forty four rupees, यानी कि आपको sixty four thousand eight hundred and forty four rupees ब्याज के रूप में मिल जाएंगे। सो आगे बात करते हैं 7.75% के हिसाब से सुपर सीनियर सिटीजन्स के लिए, तो देखिए क्या होगा जी, आपकी जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो कितनी बन गई, five lakh sixty seven thousand one hundred and twenty three rupees. So last में बात करेंगे जी 10 लाख के लिए, तो देखिए मैं 10 लाख फिल करूंगा जी।
जैसे मैंने 10 लाख फिल किए, सबसे पहले हम जर्नल के बिहाफ पर चेक करेंगे 7.0 परसेंट के हिसाब से तो 599 डेज़ के लिए। तो देखिए क्या हुआ जी, आपकी जो मेच्योरिटी वैल्यू है 10 लाख के ऊपर वो कितनी बन गई? Eleven lakh twenty thousand six hundred and twenty one rupees, यानी कि एक लाख बीस हजार छह सौ इक्कीस रुपए आपको ब्याज के रूप में मिल जाएँगे 10 लाख के ऊपर। सो, अगर हम बात करें सीनियर सिटीजन्स के लिए 7.50% के हिसाब से, तो देखिए क्या होगा जी, जैसे मैं कैलकुलेट करता हूं हमारी मैच्योरिटी वैल्यू कितनी बन के आ गई, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं eleven lakh twenty nine thousand six hundred and eighty nine rupees, यानी कि आपको एक लाख उनतीस हजार और सात सौ रुपए के करीब जो है वो ब्याज की राशि मिल जाएगी जी। सो लास्ट में बात करते हैं, अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन्स के बिहाफ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 7.75% के हिसाब से 599 डेज के लिए देखिए क्या होगा जी, आपकी जो मैच्योरिटी वैल्यू बन जाएगी वो कितनी है, eleven lakh thirty four thousand two hundred and forty six rupees, यानी कि आपको एक लाख चौंतीस हजार दो सौ छियालीस रुपए आपको ब्याज के रूप में मिल जाएंगे जी। सो देखा दोस्तों कितनी आसानी से हमने Union Bank Of India के बारे में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उनके बारे में जान लिया और यह भी जान लिया कि कौन से ऐसे प्लान्स हैं जिनमें आप इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छी खासी जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो हासिल कर सकते हैं। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट हो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे पूछते हैं कि क्या इनके ऊपर जो टैक्स डिडक्शन है वो कटेगा, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न फिल करते हैं फिर तो आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर नहीं करते तो आप इन्वेस्टमेंट के साथ ही बैंक में 15 जी या 15 एच फॉर्म सबमिट कर सकते हैं और टैक्स डिडक्शन से भी बच सकते हैं। सो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। सो इस वीडियो में इतना ही।